Hi everyone, welcome to Current Crunch. इस सीरीज़ में हम कवर कर रहे हैं nitin sangwan सर की Essential Sociology. करंटली हमारा CHAPTER 4 चल रहा है, थिंकर्स वाला पोर्शन, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। karl marx हमारा हो गया है, emile durkheim हम डिस्कस कर रहे हैं, जिसका हमने इंट्रोडक्शन, स्टार्टिंग का उनका सोशल फैक्ट्स और Division of Labour वगैरह डिस्कस कर लिया है। तो आज का टॉपिक जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है उनकी Theory of Suicide। ठीक है, तो जहाँ Durkheim की बात आती है, you already know कि वो एक पॉजिटिविस्ट थे। तो अगर उन्होंने किसी चीज़ को स्टडी किया है, इट इज़ क्वाइट एविडेंट कि उन्होंने इसको एक साइंटिफिक मेथडोलॉजी लेके स्टडी किया होगा, साइंटिफिक मेथड में। ठीक है, तो हम देखते हैं सुसाइड, अगर आप टॉपिक ही देखो तो हमें कहीं ना कहीं सुसाइड को हम साइकोलॉजी से रिलेट करेंगे कि हमें लगेगा कि अगर किसी इंसान ने सुसाइड किया है तो हमारा बेसिक मकसद होगा जानने का कि उसके दिमाग में क्या सब चीज़ें चल रही थी जिस वजह से उसने सुसाइड किया। तो उसको रिलेट करेंगे हम एक पर्सनल चीज़ से, एक पर्सनल फिनोमेना से। लेकिन emile durkheim ने इस चीज़ को रिजेक्ट किया। उन्होंने कहा कि हम इसको साइंटिफिकली पढ़ेंगे क्योंकि सुसाइड कोई पर्सनल फिनोमेना नहीं है, ये एक सोशल फिनोमेना है। और वो कैसे करके उन्होंने किया वो हम इसमें देखते हैं। ये पहला सीरियस एफर्ट था इस्टेब्लिश करने के लिए empiricism in sociology. Research methodology की एक्चुअल शुरुआत जो हुई थी वो स्टडी ऑफ सुसाइड से ही हुई थी। ठीक है, एम्पिरिसिज्म मीन्स अब आप वो चीज़ें देखोगे जो आप ऑब्जर्व कर सको और वेरीफाई कर सको। ठीक है, आप वो वाली बातें करोगे जो एम्पेरिकल होंगी। Durkheim ने, uh, attempts to examine a seemingly personal phenomena जैसे सुसाइड सोशियोलॉजिकल वे में उन्होंने यूज़ किया scientific methodology for the first time और दिखाया कि रियल लॉज जो हैं वो आप डिस्कवर कर सकते हैं sociology में भी, जैसे कि आप साइंस में डिस्कवर करते हैं। ठीक है, तो Research Methodology की स्टार्टिंग उनके सुसाइड के जो, आ, उनकी रिसर्च थी वहाँ से आप कह सकते हो हुई थी, क्योंकि जो डेटा इन्होंने लिया था वो directly observed and measured data था। वो कहाँ से उन्होंने डेटा लिया था वो भी हम देखेंगे इस टॉपिक में। तो जो ये थियरी थी एक प्रैक्टिकल अप्रोच थी या प्रैग्मेटिक अप्रोच थी Durkheim की अंडरस्टैंड करने के लिए सोशल प्रॉब्लम्स को, क्योंकि इन्होंने सुसाइड को भी एक सोशल प्रॉब्लम ही कहा था। ठीक है, तो Durkheim, अ, का जो ली सुसाइड में उन्होंने डिफाइन किया था सुसाइड को कि सुसाइड जो है it is any case of death caused by directly और इनडायरेक्टली पॉजिटिव और नेगेटिव एक्शन से of the victim himself which he knows will produce this result. ठीक है, सिंपल सी डेफिनेशन है। अब इसमें कुछ कीवर्ड्स आप देख रहे होंगे कि पॉजिटिव एक्शन और नेगेटिव एक्शन क्या होता है सुसाइड का। पॉजिटिव एक्शन मीन्स जब आप जान के कोई एक्ट ऐसा करो जिसमें आपको पता है कि आप मरने वाले हो। ठीक है, आप कोई एक्टिविटी करते हो, ये कोई एक्शन आप परफॉर्म कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल आप जहर खाते हो, दैट मीन्स एक पॉजिटिव एक्शन है। नेगेटिव एक्शन है दो कि आपको पता है कि आप मर जाओगे लेकिन इन एक्शन की वजह से, कुछ नहीं करने की वजह से। फॉर एग्जाम्पल कहीं आग लगी है और आप वहीं अंदर ही रह रहे हो, उसी घर के अंदर रह रहे हो जहाँ पे आग लगी है, तो आप कुछ नहीं कर रहे हो, आप हिल नहीं रहे हो, आपके इनएक्शन की वजह से आपकी डेथ हो रही है, ठीक है। इनडायरेक्ट कॉज वो होते हैं डेथ के when a person has no intention of dying though he knows he may die. जैसे आर्मी पर्सन, फायर फाइटर्स वगैरह, वो जाते नहीं है मरने के लिए, उनका कोई इंटेंशन नहीं होता है, लेकिन कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड उनको ये चीज़ होती है कि हो सकता है हम वापस ना आए, हो सकता है कि हम मर जाएँ, ठीक है। तो ये Durkheim ने सुसाइड का थोड़ा इंट्रो दिया था। एज अ सोशोलॉजिस्ट Durkheim जो थे वो किसी एक स्पेसिफिक इंडिविजुअल क्यों सुसाइड करता है उसमें इंटरेस्टेड नहीं थे। वो इंटरेस्ट थे एक्सप्लेन करने के लिए सुसाइड रेट्स जो है वो डिफरेंट ग्रुप्स के डिफरेंट क्यों हैं, और वो एक्सप्लेन करने की वजह से उन्होंने कोई रीजंस दिए कि लोग जो सुसाइड ज़्यादा करते हैं वो क्यों सुसाइड करते हैं और वो कौन से ग्रुप्स हैं जो ज़्यादा सुसाइड्स अटेम्प्ट करते हैं। For the purpose of theory building उन्होंने डेटा कहाँ से अपना लिया था? पुलिस रिकॉर्ड से, from various regions of Europe at different time periods, ठीक है। तो डेटा उन्होंने लिया था पुलिस रिकॉर्ड से। तो इससे आप रिकॉल कर सकते हो, मैंने आपको दो टाइप ऑफ डेटा पढ़ाए थे, एक मैंने आपको कहा प्राइमरी डेटा होता है और एक सेकेंडरी डेटा होता है। तो आप जल्दी से बताओ पुलिस रिकॉर्ड से जो डेटा लिया गया होगा वो कौन सा डेटा होगा, प्राइमरी या सेकेंडरी? वो सेकेंडरी डेटा होगा। प्राइमरी डेटा होता है जिसमें आपको फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन मिलती है, जहाँ पे आप खुद फील्ड में जाके डेटा कलेक्ट कर रहे हो, ठीक है। और सेकेंडरी डेटा होता है जो ऑलरेडी किसी ने डेटा बनाया होता है, वहाँ से आप अपना डेटा लेते हो। फॉर एग्जाम्पल कोई गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स हो गए या कोई मेमोयर्स होते हैं या गैजेटेड जो गैजेट्स पब्लिश होते हैं, ठीक है, वहाँ से, या, या जैसे इन्होंने पुलिस रिकॉर्ड से डेटा लिया था, तो ये secondary form of data, secondary data इसको बोला जाता है। इस डेटा की हेल्प से उन्होंने इस्टेब्लिश किया कि सुसाइड सोशल फिनोमेना है, नॉट एन इंडिविजुअल फिनोमेना। और चूंकि वो रिसर्च कर रहे थे तो उनको एग्जिस्टिंग लिटरेचर को भी रिव्यू करना पड़ा ऑन सुसाइड, और उन्होंने रिजेक्ट की एग्जिस्टिंग एक्सप्लेनेशंस जो लिंक करती थी सुसाइड को इमिटेशन, स्ट्रेस, मॉडर्निटी वगैरह से। उन्होंने कुछ रीजंस भी दिए थे कि क्यों इन सब चीज़ों के साथ आपका सुसाइड जो है वो लिंक नहीं है। पहले इन्होंने कहा suicide can not be explained through psychological, geographical, climatic, hereditary factors. Geographical, psychological, climatic, hereditary factors क्यों? क्योंकि अगर दस लोग सेम कंडीशन से जा रहे हैं तो फिर अकॉर्डिंगली तो लॉजिकली स्पीकिंग वो दस लोग सुसाइड करने चाहिए, ठीक है। अगर सर्द इलाकों में ज़्यादा सुसाइड्स हो रहे हैं तो लॉजिकली स्पीकिंग जो कोल्डर कंट्रीज है वहाँ की सुसाइड रेट हायर होनी चाहिए, पर उनके अपने डेटा से ऐसी कोई चीज़ प्रूफ नहीं हुई, तो इसीलिए उन्होंने इस चीज़ को रिजेक्ट किया। He used data to show that there were no positive relation between rate of suicide and different non-social factors like temperature, insanity, race, alcoholism. ठीक है, इन चीज़ों के साथ कोई पॉजिटिव कोरिलेशन नहीं था। कोरिलेशंस आपके पॉजिटिव कोरिलेशन होते हैं या नेगेटिव कोरिलेशन, दैट मीन्स आपका एक वेरिएबल बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है। दैट मीन्स अगर आप टेम्परेचर और सुसाइड की स्टडी करो, इनके बीच का पॉजिटिव कोरिलेशन कहेगा कि अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है तो सुसाइड भी बढ़ रहा है। नेगेटिव कोरिलेशन कहेगा अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है तो सुसाइड रेट्स कम हो रही हैं, ठीक है। या ज़ीरो कोरिलेशन भी एक टाइप का कोरिलेशन होता है जो कहेगा कि टेम्परेचर और सुसाइड में कोई आपस में कोरिलेशन नहीं है, ठीक। तो ये कुछ टाइप्स ऑफ कोरिलेशंस हैं। तो पहला रीज़न इनका रिजेक्ट करने का, ठीक। दूसरा था उन्होंने एक्सप्लेन किया sociological cause of suicide by correlating suicide rates with various other social factors. वो हम देखेंगे क्या क्या उन्होंने कहा था। He proved that certain rates of suicide is normal in society with the help of statistical data. उन्होंने ये भी प्रूव किया कि कुछ परसेंटेज ऑफ सुसाइड जो है सोसाइटी के लिए वो नॉर्मल। Durkheim ने यूज़ किया था मल्टीवेरिएट एनालिसिस का जो कॉन्सेप्ट है अपनी थियरी ऑफ सुसाइड में। Multivariate variate means multi you know many and variate is related to your variables. देखो जैसे मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है जिसमें आपके मल्टी इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं। Durkheim ने क्या, देखो जैसे आपका सुसाइड, अगर आप बोलोगे सुसाइड जो है ये रिलेटेड है आपके जेंडर से, तो जेंडर सुसाइड आपका डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया, ठीक है, जो किस पे ये करता है, डिपेंड करता है आपके इंडिपेंडेंट वेरिएबल पे जो आपका जेंडर है। अब अगर आप मल्टीपल इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स लेते हो जैसे जेंडर, एज, रिलीजन वगैरह, और उन सब का रिलेशन देखते हो क्या है सुसाइड के साथ, तो पहले आप एज, जेंडर को कांस्टेंट रखोगे फॉर एग्जांपल, और रिलीजन के साथ इसका रिलेशन निकालोगे, फिर रिलीजन को कांस्टेंट रख के एज के साथ और जेंडर के साथ इसका रिलेशन निकालोगे सुसाइड का, तो वो आपका मल्टीवेरिएट एनालिसिस होगा। ये हमने साइंस में, प्रैक्टिकल्स में काफ़ी बार हमने ऐसे एक्सपेरिमेंट्स किए हैं जिसमें हम एक चीज़ को कांस्टेंट रख के बाकी चीज़ों के साथ उसका दूसरे जो हमारा वेरिएबल है उसका रिलेशन डिटरमिन करते थे। तो Durkheim ने एनालाइज किया impact of multi independent variable जैसे gender, age, religion, dependent variable पे। डिपेंडेंट वेरिएबल इसमें क्या है, सुसाइड। ये वेरिएबल्स मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किए हैं। हमारे पास dependent variable and independent variable होता है, एक बार फिर से बोल लेती हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर आप रिसर्च कर रहे हैं कि more educated you are, more educated you are higher will be your income, ठीक है। तो इसमें आपकी इनकम जो है वो किस पे डिपेंड करती है, आपकी एजुकेशन पे। तो इनकम आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है और एजुकेशन आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। अगर आप एजुकेशन के साथ इसमें कास्ट, ठीक है, आपकी ज्योग्राफी, आपकी पॉलिटि पॉलिटिकल इश्यूज या पॉलिटी, ठीक है, पॉलिटिकल टर्मोइल्स बोलो, ये सारी चीज़ें भी रिलेट करोगे तो ये आपका मल्टी इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स बनेंगे, जिस पे आपका कौन सा वेरिएबल डिपेंड करता है, आपकी इनकम, ठीक है। तो ये आपके डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हो गए, ये भी हमने पहले एक्सप्लेन किया हुआ है।
अब यहाँ तक क्लियर हो गया, आगे देखते हैं। Durkheim ने एनालाइज किया डेटा को डिफरेंट कंट्रीज, रेसेस वगैरह से, और उसने कंक्लूड किया कि फैक्टर्स जैसे race, hereditary, climate, they do not produce consistent explanations, वो नहीं देते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने पहले भी अभी आपको एग्जांपल बताई, अगर टेम्परेचर कॉज होता तो जो वार्मर कंट्रीज हैं फॉर दैट मैटर या colder countries were expected to have differential rate of suicide. That means अगर हाई टेम्परेचर, अगर टेम्परेचर आपका इम्पैक्ट करता है सुसाइड को, तो जो वार्मर कंट्रीज हैं उनका एक डिफरेंशियल सुसाइड रेट होना चाहिए as compare to colder countries. तो ऐसी सारी चीज़ें इन्होंने नेगेट की अपनी, अपने डेटा से कि ऐसा सब कुछ पॉसिबल नहीं, मतलब ऐसा सब डेटा में नहीं देखा गया है। सिमिलरली अगर मेंटल इलनेस को आप बोलो, मेंटल इलनेस की वजह से लोग सुसाइड रेट करते हैं, तो then there was, there has to be some relation of suicide rates with the illness incidences के। फॉर एग्जांपल अगर टेन परसेंट लोग अभी मेंटल इलनेस से जा रहे हैं तो सुसाइड रेट भी उसके अप्रॉक्सीमेटली होना चाहिए। तो इन्होंने कहा ऐसा भी कोई कॉज इफेक्ट, कॉजल रिलेशन जो है वो इस्टेब्लिश नहीं कर पाए। और जो रेट ऑफ सुसाइड है it was fair, found fairly consistent in different countries over a period of time, ये कंसिस्टेंट रहा है सुसाइड रेट। तो मेंटल इलनेस और टेम्परेचर वगैरह, ज्योग्राफी, ऐसी सारी चीज़ों के साथ आपका सुसाइड रिलेटेड नहीं है। उन्होंने अब एक्सप्लोर किया, ठीक है, ये तो इन्होंने पहले किए, अभी तक हम क्या पढ़ रहे हैं, ये जो रिव्यू किया उन्होंने लिटरेचर और किस किस चीज़ को उन्होंने अपने डेटा से नेगेट किया कि उन्हें, उन्होंने ऐसा सब कुछ कहीं भी देखने को नहीं मिला उनको। अब उन्होंने क्या कॉज बताए, by using statistical techniques found कि रिलेशन है between suicide rate and different social variables attached to the people who committed suicide. वो सोशल, सोशल Variables क्या है, marital status, locality, for example आप गांव के हैं या शहर के हैं, डेवलप्ड हैं या अंडर डेवलप्ड नेशन को बिलोंग करते हैं, आपकी रिलीजियस ओरिएंटेशन क्या है, आपका सेक्स क्या है, मेल है या फीमेल है। तो ये सब सोशल Variables उन्होंने सुसाइड से रिलेट किए कि ये सारी चीज़ डिटरमिन करती है कि सुसाइड रेट क्या रहेगा, आ, आपके एरिया का या जहाँ के आप, जहाँ से आप बिलोंग करते हैं वहाँ का सुसाइड रेट क्या रहेगा। तो एक डिटेल रिसर्च कंक्लूड किया कि जो मेल्स हैं उनमें ग्रेटर टेंडेंसी है देन फीमेल्स सुसाइड की। तो अगर आप मेल्स में सुसाइड रेट देखेंगे, मेल की सुसाइड रेट आपको ज़्यादा मिलेगी। Rate of suicide is found among bachelors is more as compare to marriage. तो मैरिटल्स जो मैरिड है उनका सुसाइड रेट जो है वो कम है बैचलर से, क्योंकि मैरिज कहीं ना कहीं आपको एक प्रोटेक्शन और स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो अगर आप मैरिजेस को लेके अगर आप सुसाइड रेट को उससे कंपेयर करेंगे तो वहाँ पे आप ये चीज़ देखेंगे अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ की लेस सुसाइड रेट्स हैं देन डेवलप्ड कंट्रीज़। रिलीजन के बेसिस पे उन्होंने कहा देखो प्रोटेस्टेंट्स और कैथोलिक्स ये क्रिश्चियन, क्रिश्चियनिटी से आते हैं दोनों।
कैथोलिक्स हो गए जो आपके चर्च बाउंड हैं, दैट मीन जहाँ पे रिलीजन का कंट्रोल ज़्यादा है जिन लोगों पे, और प्रोटेस्टेंट्स हैं जो काइंड ऑफ थोड़े फ्रीडम, अ, और लिबर्टी पे ज़्यादा बिलीव करते हैं। तो उनका मानना था प्रोटेस्टेंट्स में सुसाइड रेट ज़्यादा होती है कैथोलिक्स से। क्यों? क्योंकि कैथोलिक्स को रिलीजन रेगुलेट कर रहा है तो वो अपने इमोशंस वहाँ से एक्सप्रेस कर पाते हैं, इसीलिए उनमें सुसाइड, सुसाइडल रेट जो है वो कम है। Some categories of people who are men, Christians, unmarried and commit more suicide than women, Jews and married group. ठीक है, तो ये इनकी क्या थी, इन्होंने कॉज बताए थे और ये जो इन्होंने डेटा पढ़ा था, डेटा जो इन्होंने एनालाइज किया था, उससे इन्होंने कुछ ये कंक्लूजन्स जो हैं वो डेराइव किए थे। In each of the above cases he contended that those who have higher tendency of committing suicide वो लेस इंटीग्रेटेड है सोसाइटी से। ठीक है, अब ये हम डायरेक्टली एक्सप्लेन करते हैं। इन्होंने कहा था, दो चीज़ें इन्होंने कही थी, इंटीग्रेशन और रेगुलेशन, कि कहीं ना कहीं आपका जो सुसाइड रेट है, आपकी जो सुसाइड है वो डिपेंड करता है कि आप कितने इंटीग्रेटेड हैं और कितने रेगुलेटेड हैं अपनी सोसाइटी से। अगर आप ओवर इंटीग्रेटेड हैं सोसाइटी में तो वो भी एक प्रॉब्लम हो जाती है, अगर आप अंडर इंटीग्रेटेड हैं तो वो भी एक प्रॉब्लम है जो सुसाइड में फाइनली, अ, आप जो सुसाइड अटेम्प्ट है उस वजह से कर, करते हैं। अगर आप ओवर रेगुलेटेड हैं तो भी आप सुसाइड की तरफ जाएंगे, अगर आप अंडर रेगुलेटेड हैं तो भी आप सुसाइड की तरफ जाएंगे। ठीक है, तो दो फैक्टर्स इनने कहे थे जो आपको याद रखने हैं, integration and regulation. Over integration also leads to suicide, under integration also leads to suicide, and over regulation also leads to suicide and under regulation also leads to suicide. According to him, individual के हो सकता है साइकोलॉजिकल डिस्पोजिशंस, प्री डिस्पोजिशंस भी हो, but it is the impact of suicidogenic impulses कि जिसमें वो सुसाइड करने का वो इम्पल्स होता है which leads to actual suicide. तो इसको सेकेंडरी इंपॉर्टेंस इन्होंने दी थी, कहीं ना कहीं वो साइकोलॉजी से रिलेटेड भी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन मेनली एक सोशल प्रॉब्लम है। तो इन्होंने इसको एक्सप्लेन किया था इंटीग्रेशन और रेगुलेशन से। अब देखो, अ, इंटीग्रेशन मैंने आपको कहा over integration and under integration या लो इंटीग्रेशन आप इसको बोल सकते हो। अब देखो जो लोग ओवर इंटीग्रेटेड होते हैं उनको उस टाइप ऑफ सुसाइड को हम बोलते हैं ऑल्ट्रुइस्टिक सुसाइड, जो आपको कहाँ मिलती है, ओवर इंटीग्रेटेड लोगों में। ठीक है, और ये जो ऑल्ट्रुइस्टिक सुसाइड है it results from over integration of an individual. For example sati की एग्जाम्पल ले लो। ठीक है, सती पे क्या करते थे, जिनके हस्बैंड्स की डेथ हो जाती थी उनके फ्यूनरल पायर पे उनको भी जलाया जाता था, जिंदा जलाया जाता था। अब वो वुमेन भी इस चीज़ के लिए अग्री होते थे क्योंकि वो इतना ये क्योंकि वो इतना इंटीग्रेट थे अपनी सोसाइटी से, वो इतना जुड़े हुए थे कि उनको लगता था सोसाइटी जो चीज़ उनको बोल रही है करने के लिए वो ठीक है। तो ये एग्जाम्पल थी ओवर इंटीग्रेशन की। या सोल्जर्स इन वॉर, वो अपने नेशन के प्यार के लिए जाते हैं और उनको पता होता है, दो इंटेंशनल नहीं होता है, लेकिन उनको पता होता है कि हो सकता है हम वापस ना आए, तो वो क्योंकि इतने ज़्यादा इंटीग्रेट हैं अपनी सोसाइटी से, अपने नेशन से, नेशन से, कि उनके लिए वहाँ जाना ईजी हो जाता है।
या example of Japanese kamikaze pilots, ये देखो क्या हुआ था, ये जो कामिकाजे पायलट्स थे वर्ल्ड वॉर सेकेंड का टाइम है, around Philippines area Pacific Ocean में। तो यहाँ पे जो जापानीज पायलट्स थे ये डायरेक्टली जाके क्रैश करते थे अपना जो भी इनका, उम, वॉरशिप्स थी, एनिमी की जो वॉरशिप्स थी, ये पायलट्स अपना प्लेन जाके डायरेक्टली उनकी वॉरशिप से क्रैश करते थे। क्रैश करेंगे तो मर जाएंगे। तो ये काइंड ऑफ सुसाइड था जो ये ओ, अ, ओवर इंटीग्रेशन की वजह से कर रहे थे वर्ल्ड वॉर सेकेंड के टाइम पे, ठीक है। या इसको आप नेगेटिव में भी ले सकते हो, जैसे 9/11 अटैक वगैरह जो कैरी आउट करते हैं वो भी इतने ज़्यादा इंटीग्रेटेड होते हैं अपनी सोसाइटी, अपनी आइडियोलॉजी के साथ कि वो उनके लिए ये काम करना जो है वो ईजी हो जाता है। ये होता है ओवर इंटीग्रेशन, ठीक है। अंडर इंटीग्रेशन या लो इंटीग्रेशन आपका ईगोइस्टिक सुसाइड है। ये वो टाइप ऑफ सुसाइड है, फॉर एग्जाम्पल किसी ने यूपीएससी का एग्जाम दे दिया, वो फेल हो गया, अब उसके पास ऐसा कोई नहीं है जिसके साथ वो अपने इमोशंस शेयर कर सके, वो ओवरवेल्म हो जाता है अपने इमोशंस को लेके, वो एक्सप्रेस नहीं कर पाता है अपने इमोशंस को, वो डिप्रेशन में चला जाता है और काफ़ी केसेस में इट रिजल्ट्स इनटू सुसाइड। और ये प्रैक्टिकल केसेस भी हैं। ये काइंड ऑफ ईगोइस्टिक सुसाइड है क्योंकि वो इंटीग्रेटेड नहीं है उतना ज़्यादा अपनी सोसाइटी से या अपनी फैमिली से कि उसको कहीं पे भी वो एक पॉजिटिव इमोशनल सपोर्ट नहीं मिलता है, ठीक है। अगर मिलेगा भी तो काफ़ी कम होता है। इसकी वजह यही होती है ना कि जैसे अगर आपके मार्क्स कम आते हैं, काफ़ी, अ, बच्चों में ऐसा देखा गया है कि वो इतने ज़्यादा अपने फैमिली और अपनी सोसाइटी, अपनी एक्सटेंडेड फैमिली, उनके साथ इंटीग्रेटेड नहीं होते हैं कि वो अपने कम मार्क्स उनके साथ शेयर कर पाए। तो इस वजह से क्या हो सकता है, वो बच्चे झूठ बोलते हैं, अपने मार्क्स कार्ड छुपा देते हैं, या कई बच्चे तो सेवेंथ एट्थ स्टैंडर्ड में भी फेल होने पे सुसाइड करते हैं। तो वो टाइप ऑफ सुसाइड, जैसे कोई आईआईटी रह गया वगैरह, वो सारे एग्जाम्पल्स वो ईगोइस्टिक सुसाइड में आएंगी, ठीक है। जो फेलियर, एक्सट्रीम सक्सेस किसी को मिल गई और वो पागली खुशी में आके उसने खुदकुशी कर ली, डिप्रेशन या फेलियर की वजह से, है ना। आप कंट्रोल, आप सक्सेस की वजह से भी होता है। देखो अगर आप कहीं केस, अ, मैंने कुछ टाइम पहले देखा था कि लॉटरी काफ़ी ज़्यादा ये निकली थी कि उसके काफ़ी ज़्यादा अमाउंट की लॉटरी निकली थी और इस वजह से उसने शायद वो ऊपर से कूद गया था अपने टेरेस से कि उसको समझ में नहीं आया वो क्या करेगा, वो किसके साथ अब ये चीज़ शेयर करे, ठीक है। तो क्योंकि वो कम इंटीग्रेटेड होते हैं अपनी सोसाइटी के साथ। सोसाइटीज़ जिनमें which have such values that bind individuals strongly have fewer incidences of egoistic suicide. अब अगर कम ये हो, अगर बॉन्ड इनका अच्छा होगा तो सुसाइड के जो ईगोइस्टिक सुसाइड के जो केसेस हैं वो कम होंगे, ठीक है। Durkheim ने कहा था प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियंस में ज़्यादा रेट्स हैं ईगोइस्टिक सुसाइड के देन कैथोलिक्स, क्योंकि Protestantism gives more freedom to individual, ज़्यादा फ्रीडम मीन्स कम इंटीग्रेशन, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो Durkheim ने कोई एक कोट बताया था कि whereas higher rates of egoistic suicide stem from incurable weariness and sad depression, the increased likelihood of altruistic, altruistic suicide springs from hope, for it depends on the belief in beautiful perspectives beyond this life. ठीक है, वो होप पे, अ, ये करता है, अ, जो स्प्रिंग्स फ्रॉम होप, ये होप से आता है ऑल्ट्रिस्टिक सुसाइड, और जो ईगोइस्टिक सुसाइड है या वीकनेस या कोई सैड या डिप्रेसिव मोड में चला गया, ये वहां से स्टेम करता है, ठीक है।
आगे ये नेक्स्ट हम देखते हैं फोर्सेस ऑफ रेगुलेशन, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, एक तो आपको ओवर रेगुलेशन की वजह से लोग सुसाइड करेंगे और एक अंडर रेगुलेशन की वजह से करेंगे, जैसे आपका ओवर इंटीग्रेशन और आपका लेसर इंटीग्रेशन में था, ठीक है। तो एनोमिक सुसाइड होता है जब आपका अंडर इंटीग्रेशन वाला, अ, केस होता है, और फैटलिस्टिक सुसाइड होता है, सॉरी अंडर, अ, रेगुलेशन वाला केस होता है, और फैटलिस्टिक सुसाइड होता है जब आपका ओवर रेगुलेशन वाला केस होता है, फाइन। तो एनोमिक सुसाइड यूजुअली होता है कि एक सिचुएशन आती है, अगर आप एनोमी को जनरल टर्म्स में समझो नॉर्मलेसनेस की, कि आपको कोई रेगुलेट करने वाला नहीं है, आपको कोई कंट्रोल करने वाला नहीं है। जब आप पे कोई रेगुलेशन ना हो, चाहे वो रेगुलेशन आपकी गवर्नमेंट से आए, आपकी फैमिली से आए, रिलीजन से आए, तो आप हीडलेस घूमोगे, आपको कोई डायरेक्शन नहीं मिलेगी। तो फाइनली कुछ केसेस में इट लीड्स टू सुसाइड, ठीक है। एक फीलिंग ऑफ डिजेक्शन या डेस्पिरेशन वाली फीलिंग आप फेस करते हो। तो यूजुअली किन चीज़ों में, अ, देखा गया है, अ, anomic suicide according to Durkheim, उन्होंने कहा था कि इकोनॉमिक बूम और इकोनॉमिक बस्ट में हम ये देखते हैं, जब आपकी इकॉनमी काफ़ी अच्छी चल रही हो और आपके डिज़ायर्स लिमिटलेस हो जाएं, आप कंफ्यूज हो जाओ कि आपको क्या करना है, तो उस वजह से भी एनोमिक सुसाइड्स होते हैं। या अगर आपका जो इकोनॉमिक स्लो डाउन चल रहा है तो कोई ग्रोथ नहीं है, ठीक है, प्रोडक्टिविटी नहीं है सोसाइटी में, उस वजह से भी आपकी जो सुसाइड है एनोमिक सुसाइड वो रिजल्ट में आती है, ठीक है। तो एनोमिक सुसाइड को फर्दर क्लासीफाई करते हो एक्यूट इकोनॉमिक, जब आपके ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस है, चाहे वो इकोनॉमी इंस्टीट्यूशन हो गया, गवर्नमेंट हो गया, वो आपकी सोशल नीड्स को फुलफिल नहीं कर पाते। क्रॉनिक इकोनॉमिक हो गया जब आप पुराने लॉज को एबॉलिश करते हो लेकिन उनको रिप्लेस करने के लिए आपके पास कोई नए लॉज नहीं है, वो क्रॉनिक हो गया, ठीक है। या उसके दूसरे सब टाइप्स भी हैं, acute domestic and chronic domestic. अब यही अगर आप सोसाइटी में अप्लाई करोगे सोशल लॉज के लिए तो वो आपका एक्यूट डोमेस्टिक और क्रॉनिक डोमेस्टिक बनेगा, ठीक है, जैसे आपका एक्यूट इकोनॉमिक था और क्रॉनिक इकोनॉमिक था। मर्टन ने भी इसमें कोई बात कही है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे कल्चरल गोल्स और मीन्स को लेके। हमें मर्टन, अ, थिंकर जो है सेपरेटली पढ़ना है, वहाँ पे आप ये समझ जाओगे उन्होंने भी थियोरी ऑफ एनोमी और एनोमी के बारे में कुछ बातें कही थी। फैटलिस्टिक सुसाइड हुआ आपका जब ओवर रेगुलेशन होती है। फॉर एग्जांपल, अ, स्लेवरी सिस्टम में देख लो, जब स्लेव्स को आप एक्स्ट्रा कंट्रोल करने लगते हो, इतना कि, अ, मीन्स उनमें उनके पास कोई फ्रीडम नहीं होती है, ठीक है। तो फाइनली वो क्या करते हैं, इस सब चीज़ों से तंग आके जब आप उनको एक्स्ट्रा रेगुलेट करने की कोशिश करो, वो फैटलिस्टिक सुसाइड में रिजल्ट करता है। अगर आप नॉर्मल फैमिली में भी एग्जांपल लो, काफ़ी सुसाइड केसेस इस वजह से भी होते हैं क्योंकि बच्चों पे एक्स्ट्रा कंट्रोल किया जाता है, इतना कंट्रोल कि वो ब्रीद नहीं कर पाते फ्रीली उस एनवायरनमेंट में, तो वो भी इसकी एक एग्जाम्पल होगी। Operation of individual leads to suffocation, powerlessness. According to Durkheim उन्होंने कहा था persons with future pitilessly blocked passions and violently choked.
बाय ऑप्रेसिव डिसिप्लिन्स, वो they are more likely to commit such suicides, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आप इसमें देख सकते हो, यहाँ पे एग्जांपल लिखी हुई है, slave who takes his own life क्योंकि hopelessness associated with the oppressive regulation, ठीक है। ऐसे जो सुसाइड्स हैं they are rare in modern societies. क्यों? क्योंकि जो सोसाइटी है अपनी आपकी, अ, इतनी ज़्यादा ओवर रेगुलेटेड नहीं है सारे, अ, मेंबर्स ऑफ सोसाइटी के लिए, क्योंकि लॉज बने हुए हैं। अगर आपके लेबर्स कहीं काम करते हैं तो उनके लिए भी लॉज बने हुए हैं। अगर आपके डोमेस्टिक हेल्पर्स कहीं काम करते हैं तो उनके भी अपने फंडामेंटल राइट्स हैं जो आप कर्ब नहीं कर सकते हो। तो इस वजह से मॉडर्न सोसाइटी में ये कम देखने को मिलता है। तो जो ओवर रेगुलेशन और ओवर इंटीग्रेशन वाली बात है, जैसे हमने पढ़ा अल्ट्रुइस्टिक एंड फैटलिस्टिक सुसाइड, ठीक है, अल्ट्रुइज्म आपका ओवर इंटीग्रेशन है, वो किन सोसाइटीज़ में देखने को मिलता है ज़्यादा? ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ में, क्योंकि वो ओवर रेगुलेटेड होती हैं और ओवर इंटीग्रेटेड होती हैं, ठीक है। तो ये Durkheim ने कहा। फाइनली Durkheim ने ये बात भी कही कि साइकोलॉजिकल फैक्टर्स का भी रो, सेकेंडरी रोल होता है इसमें सुसाइड में, लेकिन जो सुसाइड है ये एक सोशल फिनोमेना ही है। और जो उन्होंने कहा था एक, अ, पर्टिकुलर रेट ऑफ सुसाइड जो है वो नॉर्मल है सोसाइटी में, क्योंकि ये हाईलाइट करता है problem of integration and regulation. समझ गए? अगर एक, अ, 5% रेट फॉर एग्जाम्पल, इन्हें नहीं कहा था, आपको समझाने के लिए बोल रही हूँ, इतना सुसाइड अगर सोसाइटी में चल रहा है इतना नॉर्मल है, क्योंकि जब आप इस सुसाइड को स्टडी करोगे तो आपको पता चलेगा सोसाइटी में कहाँ कहाँ प्रॉब्लम ऑफ इंटीग्रेशन और रेगुलेशन चल रही है और क्या क्या आपको सही करने की ज़रूरत है, ठीक। तो और इन्होंने कहा था अगर ये इंक्रीज हो जाएगी बियॉन्ड सर्टेन लिमिट, ये पैथोलॉजिकल या एबनॉर्मल हो जाता है सुसाइड रेट, सुसाइड आपका, ठीक है। Despite its claim of empiricism, theory of suicide है, कुछ ग्राउंड पर उनको क्रिटिसाइज किया गया है। इ-, इन्होंने कहा था एम्पेरिकल ऑब्जर्वेशन थी इनकी, दैट मीन प्योर साइंटिफिक इन्होंने इन्वेस्टिगेशन की थी अपनी तरफ से, लेकिन कुछ ना कुछ लूप होल्स जो हैं वो मिल ही जाते हैं। जे एम एटकिंसन्स ने डिस्कवरिंग सुसाइड लिखी थी, उसमें उन्होंने कहा जो क्वालिटी ऑफ स्टैटिस्टिक्स है इसमें वो क्वेश्चनेबल है। वो क्यों है? देखो इन्होंने कहा था कि जो प्रोटेस्टेंट्स हैं उनमें ज़्यादा सुसाइड रेट है as per, as compare to Catholics. अब हमें पता है जो कैथोलिक्स हैं देवर कौन से थे, they had more control over church, वो चर्च कंट्रोल जो ये थे, चर्च की जहाँ ज़्यादा इंपॉर्टेंस थी वो कैथोलिसिज्म में है, ठीक है। प्रोटेस्टेंट्स हैं जो फ्रीडम की ज़्यादा बात करते हैं। तो जो कैथोलिक्स है दे वर मोर पावरफुल, क्योंकि रिलीजन बेस्ड सोसाइटी थी और रिलीजन कैथोलिक्स के पास था। तो ये हो सकता है कि कैथोलिक्स कुछ भी करके, अ, सुसाइड को डिस्गाइज भी कर सकते थे, कि वो छुपा देते सुसाइड को या अलग रीजंस प्रेजेंट करते ताकि वो ये दिख, देख, दिखा सकें कि जो रिलीजियस बेस्ड, अ, सोसाइटी होती है उसकी एक हार्मोन, हारमोनियस पिक्चर वो प्रेजेंट कर सके। इस वजह से वो सुसाइड्स, अ, की जो रेट्स हैं उसको उसमें गड़बड़ भी कर सकते थे। ज़रूरी नहीं वो हर सुसाइड जो है वो बताएँ कि यहाँ पे, अ, सोसाइटी में कितने सारे सुसाइड्स अटेम्प्ट हो रहे हैं। फाइन।
Similarly, higher rates of suicide in some countries over others may be due to different methods of investigation used in different countries. ठीक है, किसी कंट्री की पुलिस ज़्यादा एक्टिव है तो वहाँ पे ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, फाइन, या जो मेथड्स यूज़ कर रहे हैं तो उससे ज़्यादा उनको सुसाइड के बारे में, रेट के बारे में इंफॉर्मेशन मिल रही है, और किसी कंट्री में हो सकता है उतना नहीं हो। तो ये क्रिटिसिज्म है। एंड सेकेंडली उन्होंने पुलिस स्टेशन से डेटा लिया था, जो कौन सा फॉर्म ऑफ डेटा है, secondary form of data, fine. तो पुलिस पे भी आप कितना रिलाई कर सकते हो, अनरिपोर्टेड सुसाइड्स भी हैं, अटेम्प्टेड सुसाइड को इंक्लूड नहीं किया गया है, और पुलिस ने कितना डेटा जो है कुछ केसेस को दबाने के लिए उसको, अ, मर्डर केसेस को कितना सुसाइड रिपोर्ट कर लेते हैं, फाइन। तो इत-, इतने काफ़ी, काफ़ी लूप होल्स हैं, इसीलिए जो उनका, उनने जो डेटा लिया था उस पर हम ज़्यादा रिलाई नहीं कर सकते, तो पुअर रिलायबिलिटी है उनके डेटा में। सेकंड, डेविड फ्रीडमैन ने इकोलॉजिकल फैलेसी लिखी थी, उसमें उन्होंने कहा कि he accused him of committing ecological fallacy as he tried to generalize an apparent personal phenomena. देखो इकोलॉजिकल फैलेसी क्या होता है, अगर मैं आपको सिंपल टर्म्स में बताऊं, अगर आप किसी एक पर्सनल फिनोमेना को जनरलाइज करते हो या एक जनरल फिनोमेना को आप हर इंडिविजुअल के साथ रिलेट करते हो। फॉर एग्जांपल क्लास में अगर 50 स्टूडेंट्स हैं, आप बोलते हो कि क्लास जो है ये डफर क्लास है, यूजुअली हर क्लास में बोला जाता है कि हमारी सबसे वर्स्ट क्लास है, हमारी हिस्ट्री की सबसे वर्स्ट क्लास, हमारी यही टेंथ सेक्श-, टेंथ क्लास की सेक्शन है। तो दैट मीन्स आप जनरलाइज कर रहे हो, वहाँ पे 50 स्टूडेंट्स हैं, ऐसा नहीं हो सकता कि 50 के 50 जो है वो अच्छा नहीं पढ़ते हों, फाइन। तो आप एक जो जनरल फिनोमेना है आप उसको एक हर एक इंडिविजुअल से रिलेट कर रहे हो, ठीक है ना। आप क्योंकि आप ऐसे नहीं जनरल पिक्चर नहीं प्रेजेंट कर सकते, इस क्लास के सभी स्टूडेंट्स फेल हो जाते हैं, नहीं, उस क्लास में 50 स्टूडेंट्स हैं, तो इसको एक एरर बोलते हैं इकोलॉजिकल फैलेसी। अब यही देख लो इन्होंने क्या किया था, सुसाइड का इन्होंने एक जनरल पिक्चर दी थी, इन्होंने इंडिविजुअल जो भी सुसाइड के रीजंस होंगे उस सबको जो है वो नेगेट किया था या रिजेक्ट किया था, और एक ओवर जनरलाइज्ड पिक्चर जो है सुसाइड की वो प्रेजेंट की थी, ठीक है। तो एक पर्सनल फिनोमेना को इन्होंने जनरलाइज किया था, इसको एक लॉजिकल फैलेसी बोला जाता है, ठीक। ये था आपका Durkheim का सुसाइड। नेक्स्ट हम, अ, नेक्स्ट वीडियो में मैं कवर कराऊंगी religion and society. I think इतना ही Durkheim का बुक पे दिया हुआ है। हाँ, उसके बाद आपका नेक्स्ट थिंकर स्टार्ट हो जाएगा Max Weber. आई गेस ये आपका रिलीजन का टॉपिक है। हाँ, और नेक्स्ट फिर हम, हम स्टार्ट करेंगे Max Weber, ठीक है। उसके बाद थोड़े यही तीन थिंकर्स डिटेल में थे, बाकी के जो थिंकर्स हैं उनके दो तीन कॉन्सेप्ट्स ही सिर्फ हमें पढ़ने हैं, ठीक है। तो till the time upload next video, bye bye, take care, have a great day. और please do subscribe to my channel, share करें अपने फ्रेंड्स में ता-, ताकि मैं एनकरेज हो जाऊँ नए वीडियोस बनाने के लिए। Bye bye, take care, have a great day.